This video is sponsored by Sarmaya.pk, Pakistan's only website where you can find all the information regarding Pakistan Stock Exchange and mutual funds. अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज की वीडियो में हम इंटरलूप के क्विक क्वार्टरली एनालिसिस करेंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इंटरलूप ने रिसेंटली अपने माली साल 2024 के फर्स्ट हाफ की रिपोर्ट जारी की है कि जुलाई 2023 से दिसंबर 2023 तक के छः महीने कंपनी के लिए कैसे रहे हैं। 2022 के आखिरी छः महीनों में कंपनी का रेवेन्यू तकरीबन 60 अरब रुपये था, जो इस साल इंक्रीज होकर तकरीबन चौहत्तर अरब रुपये हो गया है। कंपनी का कहना है इस रेवेन्यू में इजाफे की वजह यूएस और यूरोपियन मार्केट में डिमांड का ज़्यादा होना है। ओवरऑल दिसंबर 2023 में पूरी टेक्सटाइल इंडस्ट्री ने 1.39 बिलियन डॉलर्स की एक्सपोर्ट की है, जो लास्ट ईयर की निस्बत 3.3 परसेंट का इंक्रीज़ है। इस साल कॉटन क्रॉप भी बहुत अच्छी रही है, 8 मिलियन बेल्स कॉटन क्रॉप की आउटपुट रही है और डिमांड में भी इजाफा हुआ है। तो जब सप्लाई और डिमांड दोनों ग्रेजुअली इंक्रीज़ हुई हैं तो कमोडिटी की प्राइस में स्टेबिलिटी आई है, जो कंपनी के लिए अच्छी न्यूज़ है। इस सब के चलते कंपनी के ग्रॉस मार्जिन भी अच्छे हो गए हैं और पिछले साल के छब्बीस फ़ीसद से इंप्रूव होकर इस साल तीस फ़ीसद हो गए हैं। और प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट ईयर के आखिरी छः महीनों में कंपनी का प्रॉफिट चार इशारिया पाँच अरब रुपये था, जो इस साल बढ़ के नौ अरब रुपये हो गया है, यानी तकरीबन नाइन्टी सेवन परसेंट का इजाफा। इन्फ्लेशन की वजह से कंपनी के ऑपरेटिंग कॉस्ट और डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट में भी इजाफा हुआ है, वरना ये प्रॉफिटेबिलिटी मजीद बढ़ सकती थी। गोइंग फॉरवर्ड कंपनी का कहना है फ्यूचर कंपनी का काफ़ी अच्छा हो सकता है, क्योंकि यूएस ने ना सिर्फ रिसेशन को अवॉइड किया है बल्कि यूएस की इकॉनमी एक स्टेडी पेस से इंप्रूव भी हुई है। लेकिन कंपनी का कहना है कंपनी को बहुत से चैलेंजेस का भी सामना है, जैसे कि पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं है और आगे से दुनिया में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं उसकी वजह से सप्लाई चेन में भी डिसरप्शन आ रही है, जो कि कंपनी के लिए एक बुरी खबर है। कंपनी अपने बिहाफ पे जितना बेहतर कर सकती है कंपनी कर रही है। कंपनी ने रिसेंटली निटवेयर का एक नया प्लांट लगाया है, जिसकी वजह से कंपनी की एफिशिएंसी में काफ़ी बेहतरी आएगी। आई थिंक इस कंपनी का फ्यूचर काफ़ी अच्छा है, लेकिन अगर पाकिस्तान ने अपनी पॉलिसीज ठीक ना की तो रीजनल कंपेटिटर्स की तरफ से कंपनी को काफ़ी टफ कंपटीशन मिल सकता है। एट दी एंड अच्छी बात यह है कि कंपनी ने इस क्वार्टर में पर शेयर दो रुपये का डिविडेंड भी दिया है।